ये आपका एक ऐसा टॉपिक है जो आप देखते होंगे कि हर समय चर्चा में बना रहता है। आप लोग देखते होंगे कि जिस विधायक को आप चुनते हैं, मालूम ही नहीं चलता है कि कब वो किसी पार्टी में शामिल हो जाता है। इसीलिए कई आप लोग नाम सुनते होंगे, एक बड़ा चर्चित नाम रहता था, आए राम गया राम। मालूम ही नहीं चल रहा है कि कब आए कब चले गए। इन्हीं सब बातों को रोकने के लिए इन्हीं जो भी प्रक्रिया हुआ करती थी, इसको रोकने के लिए दल बदल विरोधी कानून लाया गया था। आप सभी लोग जानते हैं कि 1985 में लाया गया था कि इस इस प्रक्रिया को रोका जाए कि आप समझिए कि कहीं स्थायी सरकार है, उसमें से कुछ विधायक दूसरे के यहाँ चले जाते हैं या इस्तीफा दे देते हैं तो सरकारें गिर जाती है। और आप जानते हैं कि एक चुनाव में किसका पैसा खर्च होता है? आम जनता का पैसा खर्च होता है। इन्हीं समस्या को रोकने के लिए, समाधान करने के लिए इस कानून को लाया गया था। लेकिन फिर भी आप देखिए कि जब कोई ताला बनता है तो उसकी क्या करते हैं कि चोर उसकी की बना ही लेते हैं, चाबी बना ही लेते हैं। तो यही विधायक भी करते हैं। आप समझ रहे हैं आप लोग? तो चलिए दल बदल विरोधी कानून के बारे में एक विस्तार से हम लोग बात कर लेते हैं। और याद रखिए, आप लोग क्वेश्चंस पेपर बनाने उठा के देखिए, आप लोगों को मालूम चल जाएगा कि कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हमेशा एक दो क्वेश्चंस इससे आते रहते हैं आपकी परीक्षाओं में, ठीक है। आखिर दल बदल विरोधी कानून है क्या आखिर? तो वर्ष 1985 में आप देखेंगे कि इसे लाया गया था और आप जानते हैं कि बावनवा संविधान संशोधन हुआ था और इसमें दल बदल विरोधी कानून पारित हुआ था और साथ में ही आपने देखा होगा कि दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। तो ये सबसे पहले आप लोगों को पॉइंट याद रखना होगा कि जो दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी ये आपके बावनवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी, 52, ठीक है। ये 1985 में हुआ था और जिसमें दल बदल विरोधी कानून शामिल है और संशोधन के माध्यम से भारतीय भारतीय से संविधान जोड़ा गया है। और इस कानून का मुख्य उद्देश्य भारतीय राजनीति में दल बदल की कुप्रथा को समाप्त करना था, जो कि 1970 के दशक से पूर्व भारतीय राजनीति में काफ़ी प्रचलित थी। और आज भी तो आप देखते हैं कि प्रचलित ही है। कई राज्यों में इस तरह की सरकारें गिराने के लिए काम होते रहते हैं, एक कुप्रथा चलती रहती है। कई राज्यों की आप लोग उदाहरण भी दे सकते हैं, आपके राज्य में भी कई बार ये हो चुका होगा, ठीक है। आखिर इसमें अगर हम लोग प्रावधानों की बात करें कि अयोग्यता संबंधी प्रावधान कौन कौन से हैं, तो एक निर्वाचित सदस्य स्वेच्छा से किसी राजनीतिक दल की सदस्यता छोड़ देता है तो इस सब इस स्थिति में भी उस सदस्य को पद से हटाया जा सकता है, या आप समझ सकते हैं कि उसमें आयोग ठहराया दिया जाता है। लेकिन क्या होता है कि आप समझिए कि किसी ने किसी पार्टी के सिंबल से चुनाव लड़ा, वो जीत गया, उसने इस्तीफा दे के या आप समझिए किसी पार्टी में शामिल हो गया, तो आप समझिए उसकी अयोग्य घोषित कर देंगे, लेकिन उसे दोबारा चुनाव लड़ने से तो नहीं रोक सकते। अगर मुझे लगता है कि अगर ये होता तो शायद इस तरह की कुप्रथा पर रोक भी लगती कि अगर कोई एक पार्टी को छोड़कर जाता है तो उसकी वो आगे आने वाले समय में कभी चुनाव नहीं लड़ पाएगा। तो हो सकता था कि इस पर पाबंदी लगती, कुछ रोक लगती, लेकिन आज आप देखते हैं कि इस पार्टी से जाते हैं उस पार्टी से चुनाव लड़ लेते हैं और जनता बड़ी सीधी सादी होती है, समझ रहे हैं आप लोग, तो उसमें भी उसे वोट दे देते हैं, दोबारा चुनाव जिता देते हैं, ठीक है, कोई ज़्यादा असर पड़ता भी नहीं है। या फिर कोई निर्दलीय निर्वाचित सदस्य किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाता है। मान लीजिए कि आपने चुनाव लड़ा, आप निर्दलीय हैं, किसी सिंबल से, किसी भी पार्टी के सिंबल से नहीं चुनाव लड़ रहे हैं, आप निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं, आप जीत जाते हैं। जीतने के बाद क्या करते हैं कि आप किसी और पार्टी में शामिल हो जाते हैं, तब भी आपको अयोग्य घोषित कर दिया जाता है। इससे क्या होता है कि आप समझिए कि आप किसी या निर्दलीय लड़ रहे हैं तो किसी पार्टी का भी सदस्य वहां लड़ रहा हुआ, जनता को, वहां की जनता को उस पर भरोसा नहीं था, तभी तो आपको वोट दिया, लेकिन आप क्या करें कि उसी पार्टी में शामिल हो जाए, तो जनता के भरोसे का क्या होगा, समझ रहे हैं? या फिर किसी सदस्य द्वारा सदन में पार्टी के पक्ष के विपरीत वोट किया जाता है। मान लीजिए कि व्हिप जारी किया हुआ है पार्टी ने कि इस प्रस्ताव पर इस तरह से वोटिंग करनी है आपको, लेकिन उसमें आप देखें कि वोटिंग के विपक्ष में कोई वोट डाल दे सदस्य, तो उस समय भी, उस स्थिति में भी ये निर्णय लिया जा सकता है। या फिर कोई सदस्य स्वयं को वोटिंग से अलग रखता है, या फिर छह महीने की समाप्ति के बाद कोई मनोनीत सदस्य किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाता है। आप देखते होंगे कि आपकी विधानसभा में या आप देखते हैं लोकसभा में सदस्यों को कुछ मनोनीत किया जाता था, या फिर आप देखते होंगे आपके विधान परिषद में भी कई राज्यों में है तो उसमें भी मनोनीत किए जाते हैं सदस्य, ठीक है, उन्हीं की बात की जा रही है। अब बात करते हैं आखिर इस कानून की आवश्यकता क्यों पड़ी। अब आप जानते हैं कि कानून खुशी में तो नहीं लाए गए, कुछ जरूरत पड़ी होगी तभी तो लाया गया था। तो लोकतांत्रिक प्रक्रिया में राजनीतिक दल काफ़ी अहम भूमिका अदा करते हैं और सैद्धांतिक तौर पर राजनीतिक दलों की महत्वपूर्ण भूमिका यह है कि वे सामूहिक सामूहिक रूप से लोकतांत्रिक फैसला लेते हैं। और हालांकि आज़ादी के कुछ ही वर्षों के भीतर यह महसूस किया जाने लगा कि राजनीतिक दलों द्वारा अपने सामूहिक जनादेश की अनदेखी की जाने लगी है और विधायकों और सांसदों की तो जोड़ तोड़ से सरकारें बनने और गिरने लगी है। इस तरह से आप देखते हैं कि अस्थायी सरकारें हो जाती हैं। 1960 और 70 के दशक में आया राम गया राम की राजनीति देश में काफ़ी प्रचलित हो गई थी और दरअसल इसी स्थिति को रोकने के लिए, इसी समस्या को रोकने के लिए आप लोगों ने देखा कि कानून लाया गया था। अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ को हरियाणा के एक विधायक गया लाल ने पंद्रह दिनों के भीतर तीन बार दल बदल कर इस मुद्दे को राजनीतिक मुख्यधारा में ला खड़ा दिया गया। तो ये थे गया लाल, इन्होंने पंद्रह दिन में आप समझिए तीन पार्टियों में इन्होंने एंट्री ली, एक दूसरे से निकलते रहे, आप समझ सकते हैं।
और इसी के साथ जल्द ही दलों को मिले जनादेश का उल्लंघन करने वाले सदस्यों को चुनाव में भाग लेने से रोकने तथा अयोग्य घोषित करने की जरूरत महसूस होने लगी है। और आप सभी को मालूम होगा कि एक चुनाव में कितना खर्च होता है, समझ रहे हैं आप लोग। और ये सभी आपके ही टैक्स के द्वारा इकट्ठा किया जाता है पैसा, जो सरकारें चल रही हैं, समझ रहे हैं, ये सभी सुविधाएँ जो दी जा रही हैं सदस्यों को, ये आपका ही पैसा है। और वर्ष 1985 में संविधान संशोधन के जरिए दल बदल विरोधी कानून लाया गया लाया गया था, तो इसे भी आप लोग याद रखिए। अब बात करते हैं दल बदल कानून के अपवाद की। तो कानून में कुछ ऐसी विशेष परिस्थितियों का उल्लेख किया गया है जिनमें दल बदल पर भी आयोग घोषित नहीं किया जा सकता है। कुछ परिस्थिति ऐसी भी होती है कि उसमें अगर उस परिस्थिति के हिसाब से चलते हैं और दल बदल भी करते हैं तब भी आयोग घोषित नहीं किया जा सकता है सदस्यों को। दल बदल विरोधी कानून में एक राजनीतिक दल को किसी अन्य राजनीतिक दल में या उसके साथ विलय करने की अनुमति दी दी गई हो। आप समझिए, मान लीजिए ऐसा होगा, पता नहीं क्या हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ये राजनीति है, समझ रहे। कांग्रेस को चलिए बीजेपी में शामिल कर लिया जाए तो इस स्थिति में आयोग घोषित नहीं किया जाएगा, बशर्ते उसमें कम से कम दो तिहाई विधायक विलय के पक्ष में हो। यानी कि कहने का मतलब है कि बीजेपी में कांग्रेस की जो शामिल की जा रही है पार्टी, इसके दो तिहाई सदस्य उस समय जो भी होंगे उनको इस विलय के पक्ष में होना चाहिए, तभी क्या रहेगा, मान्य रहेगा, कोई आयोग नहीं होगा विधायक, ठीक है। ऐसे में ना, या फिर लोकसभा की बात करो, ऐसे में ना तो दल बदल रहे सदस्यों पर कानून लागू होगा और ना ही राजनीतिक दल पर। और इसके अलावा सदन का अध्यक्ष बनने वाले सदस्य को इस कानून से छूट भी प्राप्त होती है। और अपवाद के कुछ प्रभाव की अगर बात करें हम लोग, तो दल बदल विरोधी कानून एक उचित सुधार था, लेकिन इसके अपवादों ने इस कानून की मारक क्षमता को कम कर दिया है। और जो दल बदल पहले एकल होता था अब सामूहिक तौर पर होने लगा है। सीधा सा कहने का मतलब यही है कि पहले लोग एकल दोकल विधायक हुआ करते थे शामिल, अब समझिए पूरी आधी पार्टी ही टूट जाती है। इस तरह के आप लोगों ने कई राज्यों में देखते भी रहते होंगे। और सन 2003 को संसद को इक्यानवेवें संविधान संशोधन करना पड़ा, जिसमें व्यक्तिगत ही नहीं बल्कि सामूहिक दल बदल को भी असंवैधानिक करार कर दिया गया है, ठीक है। आखिर ये इक्यानवेवां संविधान संशोधन था क्या जो 2003 में किया गया था? तो इस संशोधन के तहत मंत्रिमंडल का आकार भी पंद्रह फीसदी सीमित कर दिया गया। यानी कि कर, कहने का मतलब है कि 100 सदस्य हैं तो उसमें से पंद्रह प्रतिशत सदस्यों को ही मंत्री का दर्जा दिया जा सकता है, ठीक है। हालाँकि किसी भी कैबिनेट सदस्यों की संख्या बारह से कम नहीं होनी चाहिए और एक कम बारह से कम भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इस संशोधन के द्वारा दसवीं अनुसूची की धारा तीन को खत्म भी कर दिया गया था और जिसमें प्रावधान था कि एक तिहाई सदस्य एक साथ दल बदल कर सकते हैं, इसको भी प्रावधान को खत्म कर दिया गया है, ठीक है।
और अयोग्य घोषित करने की शक्ति की अगर बात करें तो आप सभी लोग जानते हैं कि अध्यक्ष के पास होती है। कानून के अनुसार सदन के अध्यक्ष के पास सदस्यों को अयोग्य कर, करार देने संबंधी निर्णय लेने की शक्ति होती है। जैसे आप समझिए विधानसभा अध्यक्ष हो या फिर लोकसभा अध्यक्ष हो, इनके पास इस तरह की शक्ति होगी। और याद रखिए कुछ केस भी आपके हैं, जब आप लोग आंसर राइटिंग करेंगे तब इन केसों को लोग आप लोग वहाँ उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। इससे क्या रहेगा कि काफ़ी प्रभावकारी आंसर आपका हो सकता है, ठीक है। और या फिर आपका प्रीलिम्स में डायरेक्ट क्वेश्चंस भी बन जाएगा। एक आपका बहुत चर्चित केस रहा है किहोतो होलोहन बनाम ज़ाचिल्हू, ठीक है। इसमें क्या कहा गया था, उन्नीस सौ तिरानवे की किहोतो होलोहन बनाम ज़ाचिल्हू बाद में उच्चतम न्यायालय ने निर्णय देते हुए कहा था कि विधानसभा अध्यक्ष का निर्णय अंतिम नहीं होगा, विधानसभा अध्यक्ष के निर्णय का न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकता है। कहने का सीधा सा मतलब यही है कि विधानसभा अध्यक्ष अगर कोई निर्णय दे रहा है तो वो अंतिम नहीं है, उसके आगे भी कुछ प्रक्रिया हो सकती है, उसका भी न्यायिक यानी कि देख सकते हैं कि कहीं गलत तो नहीं निर्णय लिया है, ठीक है। न्यायालय ने यह भी माना है कि दसवीं अनुसूची के प्रावधान संसद और राज्य विधानसभाओं में निर्वाचित सदस्यों के लोकतांत्रिक अधिकारों का हनन नहीं करते। साथ ही संविधान के अनुच्छेद 105 और एक सौ चौरानवे के तहत किसी तरह से अभिव्यक्ति और की स्वतंत्रता का उल्लंघन भी नहीं करते हैं। विधानसभा अध्यक्ष का निर्णय दुर्भावना, दुर्गा, दुराग्रह या संवैधानिक जनादेश और प्राकृतिक न्याय के विरुद्ध पाए जाने की स्थिति में न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकता है, ठीक है। अगर इस, इनके सामने हम प्रमुख चुनौतियों की बात करें कि आखिर चुनौतियां क्या-क्या हैं, तो प्रतिनिधि लोकतंत्र की भावना के खिलाफ दल बदल विरोधी कानून यह सुनिश्चित करता है कि विधानमंडल सदस्यों के द्वारा किए जाने वाले दल बदल पर रोक लगाकर एक स्थिर सरकार प्रदान की जाए। हालाँकि यह कानून विधानमंडल सदस्यों को उनके मतदाताओं के हितों के अनुरूप स्व विवेक के आधार पर मतदान करने से प्रतिबंधित करता है। वैसे याद रखिए, इस तरह का ईमानदार आपका जो भी प्रतिनिधित्व कर रहा होगा वो होगा नहीं। यहाँ कहने का ये भी ये ही मतलब कहा जा रहा है कि मान लीजिए सरकार जनता के हक में कोई फैसला नहीं ले रही है और आप समझिए उस समय भी कोई विधायक ईमानदार हो और वो उस पर वोटिंग ना करे, उस प्रस्ताव के पक्ष में वोटिंग ना करे, तो उसकी बात की जा रही है, समझ रहे हैं। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि लोकतंत्र की भावना के खिलाफ भी इस कानून को माना जाता है। सरकार पर विधायी नियंत्रण को कमजोर करना, दल बदल विरोधी कानून सरकार पर विधायिका के नियंत्रण पर को कमजोर करता है, क्योंकि यह विधानमंडल सदस्यों को राजनीतिक दल के शीर्ष नेतृत्व द्वारा लिए गए निर्णयों के आधार पर मतदान करने के लिए बाध्य करता है। कहने का मतलब है कि कोई पार्टी अगर किस जिस तरह से चाहेगी उसी तरह से वो, वो सदस्य काम करेगा, उसके पास अपना कोई शक्ति नहीं होगी, ठीक है। अगर वो अपनी शक्ति का प्रयोग करता है तो उसे अयोग्य ठहराने की बात होती है, इसलिए इस कानून की आलोचना भी होती है और चुनौती भी है।
दल बदल विरोधी कानून वास्तव में कार्यपालिका और विधायिका के बीच शक्तियों के पृथक्करण को कम करता है और कार्यपालिका के हाथों में शक्ति को केंद्रित भी करता है आपका। अगली चुनौती क्या है? सदन के पीठासीन अधिकारी की भूमिका। तो दल बदल विरोधी कानून के अनुसार सदन के अध्यक्ष के पास सदस्यों को अयोग्य करार देने संबंधी निर्णय लेने की शक्ति है। यानी कि कह सकते हैं आप लोग विधानसभा का जो भी अध्यक्ष होता है उसकी बात या लोकसभा अध्यक्ष की बात की जा रही है। हालाँकि ऐसे कई उदाहरण हैं जब पीठासीन अधिकारी सत्ताधारी राजनीतिक दल के निहित स्वार्थ की पूर्ति करने वाले अभिकर्ता की भूमिका निभाने लगते हैं। ये आप भी जानते होंगे या आप जानते होंगे कि जैसे मान लीजिए कि विधानसभा में अध्यक्ष सत्ताधारी पार्टी का है तो आप समझ सकते हैं कि वो अपनी अपनी पार्टी के हित में निर्णय ले सकता है। ठीक है, यही लोकसभा में आप देख सकते हैं। ठीक है, क्योंकि उस पार्टी ने उसे अध्यक्ष बनाया है तो वफादारी तो दिखाएगा ना। अब बात करते हैं दल बदल विरोधी कानून के पक्ष में भी कुछ तर्क दिए जाते हैं, इसके विपक्ष में भी कुछ कुछ तर्क दिए जाते हैं। तो पहले हम लोग इसके पक्ष में कौन लोग क्या कहते हैं उन पर बात कर लेते हैं। दल बदल विरोधी कानून ने राजनीतिक दल के सदस्यों को दल बदलने से रोककर सरकार को स्थिरता प्रदान करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका भी अदा की है। और वर्ष 1985 से पूर्व कई बार यह देखा गया कि राजनेता अपने लाभ के लिए सत्ताधारी दल को छोड़कर किसी अन्य दल में शामिल होकर सरकार बना लेते थे, जिसके कारण ही जल्दी ही सरकार गिरने की संभावना बनी रहती थी। और ऐसी स्थिति में सबसे अधिक प्रभाव आम लोगों के हेतु बनाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं पर पड़ता था। दल बदल विरोधी कानून ने सत्ताधारी राजनीतिक दल को अपनी सत्ता की स्थिरता के बजाय विकास संबंधी अन्य मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रेरित किया है। और इसमें आप लोगों के आगे विपक्ष में तर्क क्या दिए जा रहे हैं उस पर तो बात करेंगे ही। साथ में आप लोग समझिए कि आपने अभी भी देखा होगा कि विधायक जी दूसरी पार्टी में जाते हैं और उस पार्टी से चुनाव लड़ते हैं और वो दोबारा जीत जाते हैं। कोई मुझे लगता है कि ज़्यादा विधायक जी पर फर्क नहीं पड़ता है, फिर भी आप समझ सकते हैं कि काफ़ी पाबंदियां लगाने के लिए एक तरह से अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता है कानून, समझ रहे हैं। आगे इसके पक्ष में क्या कहा जाता है? कानून के प्रावधानों को धन या पद लोलुपता के कारण की जाने वाली अवसरवादी राजनीति पर रोक लगाने और अनियमित चुनाव के कारण होने वाले व्यय को नियंत्रित करने में मदद की है। और साथ ही इस कानून ने राजनीतिक दलों की प्रभावकारिता में वृद्धि की है और प्रतिनिधित्व केंद्रित व्यवस्था को कमजोर भी किया है। और इसके विपक्ष में क्या तर्क दिए जाते हैं? इस पे विपक्ष में कहा जाता है कि लोकतंत्र में संवाद की संस्कृति का अत्यंत महत्वपूर्ण है और परंतु दल बदल विरोधी कानून की वजह से पार्टी लाइन से अलग किंतु महत्वपूर्ण विचारों को नहीं सुना जाता है। एक तरह से आप कहिए कि किसी पार्टी ने जो भी व्हिप जारी किया है या पार्टी ने जो भी कहा है उससे में हाँ में हाँ मिलाने की इसमें पूरी एक तरह से बाध्यता कर दी जाती है। इससे क्या होगा कि विधायक जी के अपने जो भी विचार हैं या किसी भी सदस्य के कोई विचार हैं तो उनको रख पाना उसके लिए मुश्किल भी हो जाता है। ठीक है, अन्य शब्दों में कहा जा सकता है कि इसके कारण अंतर्दलीय लोकतंत्र पर प्रभाव भी पड़ता है और दल से जुड़े सदस्यों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता खतरे में पड़ जाती है। जनता का जनता के लिए और जनता द्वारा शासन ही लोकतंत्र है। लोकतंत्र में जनता ही सत्ताधारी होती है और उसकी अनुमति से शासन होता है और उसकी प्रगति की ही शासन का एकमात्र लक्ष्य माना जाता है। परंतु यह कानून जनता का नहीं बल्कि दलों के शासन की व्यवस्था अर्थात पार्टी राज को बढ़ावा देता है, इसलिए भी इसकी आलोचना भी की जाती है। और जब भी आप लोग आंसर लिखेंगे तो विपक्ष में तर्क जब भी लिखेंगे तो इन्हें आप लोग लिख सकते हैं। कई विशेषज्ञ यह भी तर्क देते हैं कि दुनिया के कई परिपक्व लोकतंत्र में दल बदल विरोधी कानून जैसी कोई व्यवस्था नहीं है। उदाहरण के लिए इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका आदि देशों में यदि जनप्रतिनिधि अपने दलों के विपरीत मत रखते हैं या पार्टी लाइन से अलग जाकर वोट करते हैं तो भी वे उसी पार्टी में बने रहते हैं। और याद रखिए, अगर किसी देश का मतदाता जागरूक है तो मुझे लगता है कि इस तरह के कानून की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। समझ रहे हैं आप लोग? इसमें आगे की राय क्या हो सकती है, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। दल बदल विरोधी कानून को भारत की नैतिक राजनीति में एक ऐतिहासिक कदम के रूप में देखा जाता है और इस कानून में देश में आया राम गया राम की राजनीति को समाप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। हालाँकि विगत कुछ वर्षों में देश की राजनीति में इस कानून के अस्तित्व को कई बार चुनौतियाँ भी दी जा चुकी हैं। दल बदल विरोधी कानून में संशोधन कर उसके उल्लंघन पर अयोग्यता की अवधि को छह साल या उसके अधिक किया जाना चाहिए ताकि कानून को लेकर नेताओं के मन में डर बना रहे। जो मैंने पहले बात की थी ना कि उस पर एक तरह से एक कुछ सीमा रखी जानी चाहिए, तो उसी की बात की जा रही है। दल बदल विरोधी कानून संसदीय प्रणाली में अनुशासन और सुशासन सुनिश्चित करने में अत्यंत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है, लेकिन इसे परिष्कृत किए जाने की जरूरत है ताकि दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र सबसे बेहतर लोकतंत्र भी साबित हो सके। 170 विधि आयोग की रिपोर्ट में अगर बात करें तो यह तर्क देते हुए अंतर्दलीय लोकतंत्र के महत्व को रेखांकित किया गया है कि एक राजनीतिक पार्टी के आंतरिक रूप से अपने कामकाज में तानाशाही और लोकतांत्रिक नहीं हो सकती है। और याद रखिए, पहले भी बोल चुका हूँ कि इस तरह के जब भी कानून होता है तो लोग बीच का रास्ता निकाल ही लेते हैं और इन विधायकों ने भी यही किया, इन पार्टी के जो भी रहते हैं। आप लोगों ने कुछ समय पहले देखा होगा कि मध्य प्रदेश में जो भी हुआ, एमपी में, वहाँ आपने देखा है कि कुछ कांग्रेस के विधायकों ने इस्तीफा दे दिया और उन्होंने देखा कि उनमें से अधिकतर विधायक दोबारा चुने गए। तो आप समझ रहे हैं, इस कानून का पर प्रश्न चिन्ह वहाँ भी खड़ा हो जाता है, कोई मायने नहीं रहता ज़्यादा, ठीक है। तो मुझे लगता है कि इससे बेहतर है कि जनता को जागरूक किया जाए कि अगर विधायक जी लालच में जनता के आप विश्वासघात करते हैं जनता के साथ या उनके भरोसे को तोड़ते हैं तो जनता बेहतर जवाब दे सकती है, ठीक है। तो यही कहानी है और इससे याद रखिए आपके क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते रहे और जाते रहेंगे। तो सभी पॉइंटों को आप लोग बड़े ध्यान से रखा करिए और याद रख लीजिएगा, ठीक है।